नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का super ias पर। सो भारत के डिफेंस एक्सपोर्ट्स के लिए एक और शानदार खबर सामने आ रही है। philippines के बाद अब एक और साउथ ईस्ट एशिया का देश है, that is Indonesia, जो कि भारत से brahmos मिसाइल्स को खरीदने में रुचि दिखा रहा है। सबसे पहले ये वाली खबर फाइनेंशियल एक्सप्रेस के द्वारा कवर करी गई थी। इन्होंने बताया कि Indonesia जो है वो brahmos missile खरीदने के लिए जो बातचीत है वो काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ चुकी है। The talks are now in the advanced stage. लेकिन कल जब ये सेम खबर द डिप्लोमैट के द्वारा कवर करी गई तो इट बिकेम मोर कन्विंसिंग कि जी हाँ, वाकई में Indonesia भी अब भारत से brahmos मिसाइल्स को खरीदने की बातचीत कर रहा है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये जुलाई 22 की ये वाली खबर है द डिप्लोमैट के द्वारा, Indonesia on the cusp of brahmos missile purchase, ये वाली रिपोर्ट कल ही सामने आई है। बात करेंगे पूरी की पूरी डेवलपमेंट के बारे में, ऑल्सो brahmos के बारे में बातचीत करी जाएगी, इसके क्या-क्या फायदे Indonesia को और भारत को हो सकते हैं उसके बारे में डिस्कशन भी करी जाएगी। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है anirudh. इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पर दिए गए telegram channel के माध्यम से। इसके अलावा अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है so please do that, so that आपको हमारी सभी वीडियो के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहें। राइट, सो जैसा कि हमने आपको बताया दोस्तों, जो बातचीत है वो Indonesia के साथ भारत के एक्सपर्ट्स की वो Advanced Stage में चल चुकी है। Talks with Indonesia are in the advanced stage for the export of the Indo Russian BrahMos supersonic cruise missile. The deal could have been signed earlier, लेकिन क्योंकि Indonesia में कुछ इंटरनल मैटर्स चल रहे थे, फंड्स की थोड़ी दिक्कत चल रही थी, इसीलिए कहा जा रहा है कि बाई ईयर एंड यानी कि 2022 के अंत तक या फिर अर्ली नेक्स्ट ईयर, अगले साल के बिल्कुल स्टार्ट होते ही the deal is expected to be sealed. आपको बल्कि बता दें कि यहां पर जो brahmos एरोस्पेस, जो कि जॉइंट वेंचर कंपनी है between New Delhi and Russia, इसकी एक टीम है जो कि ऑलरेडी Indonesia के शिपयार्ड को विजिट कर चुकी है और जाकर के देख चुकी है कि किस तरीके से brahmos missile को उनकी बेसिकली शिप्स में हम लोग फिट कर सकते हैं। सो जी हाँ, ये भी एक तरीके से प्रूफ है जो कि बताता है कि जो बातचीत है वो काफ़ी Advanced Stage में पहुंच चुकी है। Directly coming to the point कि Indonesia जो है वो brahmos मिसाइल्स को दोस्तों क्यों खरीद रहा है, इसके पीछे प्रमुख कारण बेसिकली यहाँ पे चाइना है। आपको बता दें कि Indonesia का चाइना के साथ एक डिस्प्यूट चल रहा है रिगार्डिंग द नतूना आइलैंड्स। ये वाले जो नतूना आइलैंड्स हैं, डिस्प्यूट कोई आज का डिस्प्यूट नहीं है, काफ़ी लंबे टाइम से जो चाइना है वो Indonesia को तंग करता आया है। नतूना आइलैंड्स के आसपास में कई सारी मिलिट्री एक्टिविटीज़ करके, कभी फिशरमैन के थ्रू एक्टिविटीज़ करवाता है, जिसके चलते बेसिकली Indonesia काफ़ी परेशान हो चुका है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं China tension with Indonesia in the North Natuna Sea, इसके बहुत सारे आर्टिकल्स हैं, आप लोग जाकर पढ़ सकते हैं। ये वाला एरिया है बेसिकली नतूनास का, जहां पर चाइना अक्सर जो है वो इलीगली अपनी प्रेजेंस को मेंटेन करता है, जिस चीज़ को लेके यहाँ पे Indonesia काफ़ी परेशान है और इसीलिए यहाँ पर जो brahmos मिसाइल्स लेने की बात चल रही है, indonesia का ये यहाँ पर उम्मीद है कि इन्हीं मिसाइल्स को वो लोग India से इंपोर्ट करके अपनी वॉरशिप्स यानी कि अपने युद्धपोत के ऊपर फिट करने वाले हैं। This is the main agenda जिसके चलते यहाँ पे indonesia के द्वारा इन सुपरसोनिक मिसाइल्स को खरीदा जा रहा है। जो लोग brahmos के बारे में नहीं जानते, ब्रीफली बता दूं, brahmos जो है दोस्तों ये एक जॉइंट वेंचर के द्वारा बनाई गई मिसाइल है जिसमें कि भारत की जानी मानी ऑर्गेनाइजेशन that is DRDO और रशिया की एक ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम है एनपीओएम, इन दोनों ने मिलकर के इस मिसाइल को डिजाइन किया है। इसका नाम भी बड़ा खास है क्योंकि ये भारत की जो नदी है ब्रह्मपुत्रा और जो रशिया की नदी है मॉस्कवा, इन दोनों के नाम से मिलकर के बनाया है। ब्रह्मपुत्रा का ब्र इसमें आता है और मॉस्कवा का मॉस इसमें आता है, जिसके चलते इसका नाम brahmos रखा गया है। ये एक टू स्टेज की मिसाइल है जिसमें पहला स्टेज जो है वो सॉलिड प्रोपेलेंट इंजन देखने को मिलता है और जो दूसरा स्टेज है वो आपको दोस्तों यहाँ पे लिक्विड रैमजेट इंजन देखने को मिलता है। मल्टी प्लेटफॉर्म मिसाइल है, चाहे तो इसको थल से यानी कि ज़मीन से, चाहे तो इसको हवा से यानी कि एयर से, या फिर चाहे तो इसको समुद्र से यानी कि सी से, कहीं से भी आप इसको लॉन्च कर सकते हैं। और पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ काम करने वाली मिसाइल है। फिर भले आप इसको दिन में लॉन्च कीजिए, फिर भले आप इसको रात में लॉन्च कीजिए, irrespective of the weather conditions ये अपने टारगेट को जाकर हिट करती है। ये दोस्तों काम करती है फायर एंड फॉरगेट प्रिंसिपल के ऊपर। ये जो सिद्धांत है बेसिकली ये बताता है कि एक बार आपने इसको अगर लॉन्च कर दिया है तो उसके बाद इसको यहाँ पे दिशा दिखाने की आवश्यकता नहीं, ये ऑटोमेटिकली अपने टारगेट को डिटेक्ट करती है और उसको वहां पे जाकर के हिट भी कर देती है। इसको सुपरसोनिक इसलिए कहा जाता है because जिस स्पीड से ये ट्रैवल करती है दैट इज मैक 2.8, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली मान लीजिए मैक का मतलब होता है speed of sound, 2.8 which is close to 3, यानी कि nearly 3 times to the speed of sound की स्पीड से ये वाली आपकी मिसाइल जाती है। It is one of the fastest cruise missile currently operational. केवल भारत के पास नहीं बल्कि पूरी दुनिया भर में हम लोग कह सकते हैं it is one of the fastest cruise missile जो कि आपको देखने को मिल जाती है। ये वाली इसकी फोटो है जो कि आप लोग देख सकते हैं हमारी रिपब्लिक डे परेड पे। इसको बहुत ही ज़्यादा गर्व और गौरव के साथ इसको यहाँ पे सबके सामने पेश भी करते हैं। नाउ इस चीज़ को लेकर रशिया ने भी कोई ऑब्जेक्शन नहीं जताया है बिकॉज रशिया के भी काफ़ी अच्छे संबंध हैं indonesia के साथ। रशिया ऑलरेडी indonesia को कई सारे लड़ाकू विमान बेच चुकी है और साथ ही में रशिया ऑलरेडी indonesia को कई सारे यहाँ पर जो पनडुब्बियाँ यानी कि सबमरीन्स हैं वो भी बेच चुकी है। इसीलिए रशिया ने भी यहाँ पे कोई ऑब्जेक्शन इस चीज़ को लेकर नहीं जताया है। इसका फ़ायदा India और indonesia दोनों को होगा। हम दोनों के जो रक्षा के क्षेत्र में संबंध हैं वो तो डेफिनेटली बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे। सन 2018 की बात है, दोनों देशों ने मिलकर के पहली बायलेटरल जो मिलिट्री एक्सरसाइज है, सॉरी नेवी एक्सरसाइज है, समुद्र शक्ति के नाम से उसको शुरू किया था और आज इसका फ़ायदा भारत को काफ़ी बड़े तरीके से हो सकता है। अगर indonesia वाकई में इस डील को यहाँ पे साइन कर लेता है दोस्तों, this will be the second country जो कि आपको आसियान में देखने को मिलती है जिसको कि India अब मिसाइल्स एक्सपोर्ट कर रहा है। इसके पहले India ऑलरेडी ये वाली मिसाइल्स philippines को एक्सपोर्ट कर चुका है, जिनके साथ जो हमने डील साइन करी थी वो लगभग पौने चार सौ मिलियन डॉलर की थी। कहीं ना कहीं भारत के डिफेंस एक्सपोर्ट्स को भी बहुत ज़्यादा बड़ा पुश मिलता है और भारत की जो Act East Policy है उसको भी काफ़ी बड़ा बूस्ट मिलता है, because Act East Policy के चलते भारत के जो संबंध हैं वो आसियान के देशों के साथ और बेहतर करना ही हमारा उद्देश्य है। और अगर इस तरीके की डील्स होती रहेंगी तो हमारे जो रिलेशंस हैं वो और भी बेहतर हो जाएंगे। ऐसा भी कहा जाता है कि इस पूरी की पूरी डील के साथ India will get a strategic hold in the region as well as give a boost to the economy of the country. इसके साथ ही अगर आप देखें brahmos भारत के लिए एक फ्लैगशिप डिफेंस एक्सपोर्ट वेपन बनता जा रहा है। केवल यहाँ पर indonesia ही नहीं, philippines तो खरीद ही चुका है, बल्कि बातें यहाँ पे वियतनाम, थाईलैंड, सिंगापुर और इवन मलेशिया के साथ भी चल रही हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि वियतनाम के साथ तो बल्कि इसी साल की शुरुआत की बात है, उस टाइम पे राजनाथ सिंह जी ने भी यहाँ पे कहा था कि हम लोग वहाँ पर उनके साथ बातचीत कर रहे हैं regarding the export of BrahMos as well as the Akash missiles. बल्कि ना केवल साउथ ईस्ट एशिया में बल्कि India के वेस्टर्न साइड पे जो वेस्ट एशियन की कंट्रीज हैं, ऐसा भी कहा जा रहा है कि शायद यूएई के द्वारा भी शायद brahmos मिसाइल्स को खरीदा जाएगा। सो दिस, यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि दोस्तों the story is never ending और India के लिए जो है बहुत ही अच्छी खबरें सामने आ रही हैं। हम तो यही चाहेंगे कि अधिकतर से अधिकतर कंट्रीज को India भी अपने वेपन्स जो है वो बेचने लग जाए। आप क्या सोचते हैं इस डेवलपमेंट के बारे में, डेफिनेटली बताइए कमेंट सेक्शन में। फिलहाल के लिए वीडियो में जाने से पहले बताना चाहूंगा दोस्तों, हमारी क्लास सेवन की एनसीईआरटी सीरीज अभी भी चल रही है, जिसकी एक क्लास बाकी है, जिसमें आकर आप लोग हिस्सा लीजिए। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको अवेलेबल करवा दिया गया है। इसके अलावा आप लोग अपने घर बैठकर अपनी UPSC तैयारी को शुरू कर सकते हैं यूजिंग SuperCoaching, एंड इसमें आपको परचेज करनी होगी केवल एक सिंगल सब्सक्रिप्शन, जिसके माध्यम से आपको स्टडी नोट्स दिए जाएंगे और मेरे द्वारा भी आपको ज्योग्राफी के लेक्चर्स अवेलेबल करवाए जाएंगे। ये पूरा का पूरा सब्सक्रिप्शन आपको अवेलेबल हो सकता है केवल थर्टी थाउजेंड रुपीज़ पर एनम में, जिसमें कि ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट आपको मिलेगा अगर आप लोग मेरा रेफरल कोड ए टू सर इस्तेमाल करते हैं, और इफेक्टिव कॉस्ट आपको पड़ेगी only twenty four thousand rupees per annum. Thank you so much for listening, stay tuned and.